कोविड के समय में प्रदेश में हिम रेड क्रॉस मोबाइल ऐप से लोगों को काफ़ी सुविधा मिलेगी। तो रेड क्रॉस सोसाइटी के तहत होने वाली सारी गतिविधियों के बारे में ऐप के माध्यम से सूचना मिलेगी। साथ ही रेड क्रॉस सोसाइटी के माध्यम से आने वाले समय में घर घर जाकर भी सैंपल इकट्ठा करने के लिए भी मोबाइल ऐप अहम भूमिका निभाएगा। प्रदेश में हमीरपुर जिला में ही हिम रेड क्रॉस मोबाइल ऐप की शुरुआत की गई है। रेडक्रास सोसाइटी की चेयरमैन एवं हमीरपुर उपायुक्त देवश्वेता बनिक के अनुसार कोविड के समय में ज्यादा काम करना पड़ रहा है, इसमें भी रेडक्रास मोबाइल ऐप बढ़िया काम करेगा। उन्होंने बताया कि हिम रेड क्रॉस मोबाइल ऐप के माध्यम से लाइफ मेंबर बनने की प्रक्रिया के साथ सारी गतिविधियों को ऐप में शामिल किया गया है, जिससे आगामी दिनों में लोग लाभान्वित होंगे तो ऐप के माध्यम से रेडक्रास सोसाइटी के लाभों को भी लोग ले सकेंगे। उपायुक्त हमीरपुर देवश्वेता बनिक ने बताया कि पूरे प्रदेश में हमीरपुर जिला में पहली बार हिम रेड क्रॉस मोबाइल ऐप को बनाया गया है, जिसे एंड्रॉयड प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लाभ लिया जा सकता है। उन्होंने बताया कि आगामी दिनों में जरूरत पड़ने पर घर घर कोविड सैंपलिंग में ये ऐप अहम भूमिका निभाएगा और सैंपल इकट्ठे करने में सहूलियत मिलेगी।
ये जो रेड क्रॉस सोसाइटी का ऐप है, ये हमने एनआईसी के माध्यम से इसलिए बनाया है ताकि इस कोविड के काम समय में जहाँ पे हम आगे बढ़कर फिजिकल कार्यक्रम कम कर पा रहे हैं रेड क्रॉस के, जो अलग अलग कैंप्स होते हैं या लोग जो है डोनेशंस करते हैं या हमारे रेड क्रॉस मेले होते हैं, वो सब चीज़ें करनी थोड़ी मुश्किल हो गई हैं। हम चाहते हैं कि सबसे ज़्यादा से ज़्यादा युवा पीढ़ी भी हमारे इस रेड क्रॉस की मुहिम से हमारे साथ जुड़ें और इसके लिए हमने मोबाइल ऐप का को तैयार किया है, जिसमें अलग से लाइफ मेंबर बनने की प्रक्रिया और पूरा प्रोसेस जो है उसी ऐप के थ्रू कंप्लीट किया जा सकता है। रेड क्रॉस की विभिन्न गतिविधियों के बारे में उस ऐप में जो है सूचना प्राप्त की जा सकती है। आप अगर कपड़े, किताब, कोई भी चीज़ में मॉनेटरी डोनेशन भी करना चाहते हैं, उसकी भी प्रक्रिया जो है आप ऐप के थ्रू कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ जो हमारी लेबोरेटरीज़ हैं, जो भी डायग्नोस्टिक सर्विसेज रेड क्रॉस द्वारा दी जाती हैं, उनके बारे में पूर्ण जानकारी इस ऐप में उपलब्ध होगी। और जल्द ही हम इसी ऐप के बलबूते पे जो है रेड क्रॉस लैब्स की क्षमता बढ़ा के वहाँ पे लोगों को और इन्वॉल्व करके और और टेक्नीशियंस रख के हम कोशिश कर रहे हैं कि कुछ ही महीनों में हम घर घर जो है सैंपल कलेक्शन जो है हमारे विभिन्न ब्लड टेस्ट हों या जो भी रेगुलर टेस्टिंग लोगों को ज़रूरत पड़ती है उसकी सैंपल हम घर से भी लोगों को कलेक्ट करवाने में मदद करें। तो इस तरह की गतिविधियों के लिए हमने ये मोबाइल ऐप लॉन्च किया है और हमें बताते हुए खुशी हो रही है कि पूरे प्रदेश में ऐसा पहला मोबाइल एप्लीकेशन जो है रेड क्रॉस की एक्टिविटीज़ को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। ये पहली बार हुआ है और हम आशा करते हैं कि आप लोग सभी जो अभी ये ऐप एंड्रॉयड फ़ोन जो है गूगल प्ले स्टोर में उपलब्ध है। हम जल्द ही आईओएस एप्पल में भी इसको उपलब्ध करवाने की जो है प्रक्रिया हमने जारी रखी है। सभी से हम अनुरोध करते हैं कि आप जो है इस रेड क्रॉस ऐप को, हिम रेड क्रॉस नाम से इस ऐप को जो है गूगल प्ले प्ले स्टोर से डाउनलोड करें और ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में जो है हमारी रेड क्रॉस सोसाइटी की गतिविधियों से जुड़ें।
उपायुक्त देव श्वेता बनिक ने बताया कि रेड क्रॉस सोसाइटी पूरे देश भर में काम कर रहा है और लोगों को हर सुविधा देने के लिए रेड क्रॉस का अहम योगदान रहा है। उन्होंने बताया कि हर उपमंडल में भी रेड क्रॉस सोसाइटी का गठन किया जा रहा है और सोसाइटी के लाइफ मेंबर को बनाने के लिए बुद्धिजीवी को जोड़ा जा रहा है। उन्होंने लोगों से भी आह्वान किया है कि रेड क्रॉस सोसाइटी के सदस्य बनने के लिए आगे आएँ।
पूरे देश में और हमारे प्रदेश में हर ज़िले में जो है ज़िला रेड क्रॉस सोसाइटी जो है वो कार्य करता है। जैसा कि आप सबको शायद कई लोग जानते होंगे, रेड क्रॉस सोसाइटी विभिन्न अलग अलग ह्यूमैनिटेरियन काम, चैरिटेबल वर्क्स, जहाँ जिसको मेडिकल एड, इक्विपमेंट, दवाइयाँ या कोई भी इस तरह की ज़रूरत होती है, खासकर ऐसे एरिया में या जहाँ पे डाउन ट्रॉडन या गरीब लोग जहाँ पे जिनको मूलभूत सुविधाएँ जैसे राशन या इस तरह के इमरजेंसी कोई भी कार्य में जो है कहीं और से मदद नहीं मिल पाती, वहाँ पे रेड क्रॉस सोसाइटी जो है हमेशा जो है अग्रसर होके ऐसी चीज़ों में जो है अपना हाथ आगे बढ़ाता है। हमने अब हमीरपुर ज़िले में ज़िला स्तर पे जो है रेड क्रॉस सोसाइटी तो है ही और काफ़ी समय से काफ़ी अच्छे से जो है हमीरपुर में वर्क करता आया है। इसी के साथ साथ हर सब डिवीज़न में, हर, हर उपमंडल में भी हमने जो है रेड क्रॉस सोसाइटी का गठन करना जो शुरू कर दिया है और सुजानपुर में ऐसा रेड क्रॉस सोसाइटी का गठन हो चुका है और बाकी उपमंडलों में भी जो है ये कार्य जो है ये किया जा रहा है। और इसके लिए रेड क्रॉस सोसाइटी जहाँ भी हम गठन करने की कोशिश कर रहे हैं वहाँ पे रेड क्रॉस सोसाइटी के लाइफ मेंबर्स या पेट्रन्स या एनुअल मेंबरशिप जो है ऐसे जितने वहाँ के जो है बुद्धिजीवी हैं, जहाँ पे जो भी चैरिटी के भावना रखते हैं या कोई भी ऐसे नागरिक हैं जो अपनी थोड़ी योगदान जो है सोसाइटी के जो पिछड़ा वर्ग है या डाउन ट्रॉडन जिनके पास ज़्यादा सुविधाएँ नहीं, उनके लिए अपना योगदान देना चाहते हैं, उन लोगों से हम आह्वान करते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में जो है रेड क्रॉस के मेंबर बने और हमें अलग अलग जगह पे रेड क्रॉस सोसाइटी शुरू करने में मदद करें।
उपायुक्त हमीरपुर ने बताया कि हमीरपुर मुख्यालय में रेड क्रॉस सोसाइटी के लिए अपना भवन में काम करना शुरू किया गया है, जिससे लोगों को सहूलियत मिलेगी। उन्होंने बताया कि रेड क्रॉस सोसाइटी से ज़्यादा से ज़्यादा सुविधा मिलेगी, इसके लिए प्रयास किए जा रहे हैं। उन्होंने बताया कि कम रेटों में मरीजों को रेड क्रॉस सोसाइटी से टेस्ट किए जाते हैं और आगामी दिनों में आधुनिक मशीनें भी रेड क्रॉस सोसाइटी में लगाई जाएँगी।
हम हाल ही में जो है हमने ज़िला मुख्यालय में जहां काफ़ी समय पहले से और पिछले चार पाँच साल पहले तक जो है काफ़ी अच्छे ढंग से जो है रेड क्रॉस सोसाइटी का डायग्नोस्टिक लैब चलता था मेडिकल कॉलेज जो जहां अभी स्थित है उस जगह में एक रेड क्रॉस की बिल्डिंग हुआ करती थी वहाँ पे। वो कुछ समय के लिए जो है किन्हीं कारणों से उतना अच्छे तरह से जो है फंक्शन नहीं कर पा रहा था क्योंकि जगह की थोड़ी प्रॉब्लम थी और कमी थी। पर हम बहुत खुशी से ये बताना चाहेंगे सभी को कि हाल ही में एक महीना पहले हमने दोबारा जो है उसको एक बहुत अच्छे लोकेशन में पुरानी बिल्डिंग की बेसमेंट में जो एक अलग से जिसका एक्सेस अलग से है और मेडिकल कॉलेज के बिल्कुल परिसर के साथ साथ ही पड़ता है जहाँ पे सबसे ज़्यादा मरीज़ आते हैं, वहाँ पे उसको दोबारा जो है चालू कर दिया है बहुत अच्छे एक लोकेशन में। और अब जो है हमारे पास ज़्यादा सुविधाएं हम देने की कोशिश कर रहे हैं। और सभी के लिए मैं बता दूं कि रेड क्रॉस सोसाइटी के जो लैब्स होते हैं उसमें जो हम सुविधाएं देते हैं वो बाहर के या किसी और जगह के कंपैरिजन में उनके रेट्स बहुत कम होते हैं, ताकि लोग जो है अपनी डायग्नोस्टिक टेस्ट्स वगैरह जो है बहुत कम खर्चे पे जो है उसको करवा पाएँ, हमारी आर्थिक सेवाओं को बढ़ावा दे सकें और और भी मशीन्स जो हैं हम उसमें ऐड करने जा रहे हैं ताकि हमीरपुर के लोगों को जो है इधर उधर जो है ज़्यादा ना भटकना पड़े टेस्ट्स के लिए।